अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल अखंड मंथन। कालचक्र के आज के एपिसोड में हम लाए हैं तेलुगु नववर्ष उगादी के पर्व पर की जाने वाली वर्ष भर की भविष्यवाणियां। तो तेलुगु कैलेंडर के अनुसार संवत 2081 को क्रोधी संवत्सर का नाम दिया गया है। क्रोधी का अर्थ है क्रोधित अर्थात दुष्ट या फिर ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर आत्मनियंत्रण ना हो। तो जैसा कि नाम से ही इसका अर्थ स्पष्ट है कि संवत 2081 को अपने क्रोध पर नियंत्रण नहीं रहेगा और ये किसी दुष्ट व्यक्ति की तरह व्यवहार करेगा। तो क्रोधी संवत के अनुसार इस वर्ष के लोग आसानी से अपना आपा खो देंगे, जिसके कारण छोटी-छोटी बातों में विवाद पैदा होने लगेगा। आत्मनियंत्रण न होने से लोगों के अंदर आवेश जल्दी पैदा होगा, लिहाजा स्वयं को नुकसान पहुंचाने की घटना अधिक देखने को मिलने वाली है। इस कारण से 2024 में आत्महत्या के मामले अधिक देखने को मिलेंगे। 2024 में जन्म लेने वाले बच्चे भी बुरी नजर वाले एवं क्रूर स्वभाव वाले पैदा हो सकते हैं। इसके अलावा ये लोग अपने जीवन साथी से बहुत प्यार करने वाले भी होंगे। वैसे भी 2024 में आप देख ही रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किस प्रकार के समीकरण बदलते हुए दिखाई दे रहे हैं और अचानक से दो देशों के बीच सामान्य सा विवाद युद्ध में परिवर्तित होता हुआ नजर आ रहा है। इस वर्ष लोग बहुत जल्दबाजी में भी कार्य करेंगे और किसी भी मामले में जहां धैर्य की आवश्यकता होगी वहां लोग धैर्य से काम नहीं लेंगे। क्रोधी नवसंवत का राजा मंगल, शनि मंत्री एवं शुक्र सेनाधिपति हैं। चिंता की बात तो यह है कि स्वभाव से क्रूर एवं कठोर ग्रह मंगल को तीन विभाग मिले हैं, जबकि सूर्य एवं शनि को एक-एक विभाग प्राप्त हुआ है, जबकि प्राकृतिक रूप से शुभ शुक्र को तीन एवं गुरु को एक विभाग मिला है। इस पूरे संवत एवं 2024 पर पाप ग्रहों का नियंत्रण अधिक है, अतः पाप की घटना में वृद्धि होती हुई देखी जाएगी। तेलुगु नववर्ष उगादी पर की गई भविष्यवाणी के अनुसार लोकसभा चुनाव 2024 में भारतीय जनता पार्टी को ही शीर्ष सत्ता मिलने जा रही है। इस वर्ष कई घोटालों के कारण पार्टी के कई बड़े नेता अभी और जेल यात्रा कर सकते हैं। इन नेताओं के घोटालों का इस बार सबूत भी मिलेगा। चूंकि मंगल ग्रह कुंभ राशि में स्वामी है और शनि से युति के कारण इस साल बड़ी मात्रा में भूकंप की घटना भी देखने को मिलेगी। इसी के साथ साथ भूस्खलन, आग एवं सड़क दुर्घटनाएं, वायुयान दुर्घटनाएं, साइबर अपराध एवं अचानक से देश में किसी किसी स्थान पर अचानक से युद्ध भड़कने जैसी घटनाएं भी देखी जा सकती हैं। इस वर्ष भारत समेत संसार भर में आतंकी घटना में भी वृद्धि देखने को मिल सकती है, लेकिन सरकारी चुस्ती फुर्ती के कारण इन आतंकी घटनाओं पर रोक लगाई जा सकेगी। काशी विश्वनाथ के ज्ञानवापी मस्जिद मामले में भी कोई सकारात्मक निर्णय इस वर्ष सामने आ सकता है। चॉकलेट एवं आइसक्रीम में नशीले पदार्थ मिलाकर बेचने जैसी घटना भी इस वर्ष सामने आएगी। संसार में कई यूरोपीय देशों एवं ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, श्रीलंका, संयुक्त राज्य अमेरिका पर इस वर्ष कठिन गोचर चल रहे हैं। वर्तमान राष्ट्रपति जो बाइडेन के दोबारा राष्ट्रपति चुने जाने की संभावना ना के बराबर है एवं उनके ग्रह भी अनुकूल स्थिति में नहीं है।
अब यदि आम जनजीवन की बात की जाए तो 2024 में नए निर्माण को आरंभ करना या नया घर खरीदना भी अनुकूल नहीं लग रहा है। 7 अप्रैल से 9 अगस्त तक सूर्य, बृहस्पति, शुक्र का गोचर किसी भी नए निर्माण, विस्तार, खरीद या बिक्री या फिर नए घर में प्रवेश के लिए अच्छा नहीं माना जा रहा है। इस दौरान किसी यंत्र की स्थापना या फिर मंत्र का अनुष्ठान करना भी उचित नहीं रहने वाला है। यद्यपि जो कार्य पहले से ही आरंभ हो चुके हैं उसे पूरा करने में कोई समस्या नहीं होने वाली है, किंतु निर्माण संबंधी कोई कार्य 9 अगस्त तक ना करें। किसी भी घर की मरम्मत के लिए कोई समस्या नहीं है और आप मरम्मत का कार्य करा सकते हैं। बस ध्यान रखें कि कोई नया निर्माण कार्य आरंभ ना करें। 9 अप्रैल से 30 जून 2024 के बीच मीन राशि में 4 ग्रह होने एवं मेष राशि में 3 ग्रह होने के कारण कई लोगों को इसका अच्छा परिणाम नहीं मिलेगा। इस वर्ष भीषण गर्मी के भी संकेत मिल रहे हैं। इस कारण से पशुओं एवं मनुष्यों पर जानलेवा संकट आ सकता है। लोकसभा चुनाव 2024 में एनडीए को रिकॉर्ड संख्या में सीटें मिलने जा रही हैं। इसी के साथ संयुक्त राज्य अमेरिका और कुछ दक्षिण अमेरिकी देश चक्रवात जैसी प्राकृतिक आपदाओं की चपेट में आ सकते हैं। सैटेलाइट से प्राप्त होने वाले मोबाइल सिग्नल में भी बड़ी बाधा दिखने वाली है। ये सिग्नल 24 से 48 घंटे के लिए बंद हो सकते हैं या फिर इसी तरह की कोई बड़ी समस्या आ सकती है। भारतीय राजनीति के क्षेत्र में कुछ बुजुर्ग नेताओं पर प्राणघातक हमला भी हो सकता है या फिर किसी स्वाभाविक मृत्यु के भी वे शिकार हो सकते हैं। बृहस्पति एवं शुक्र के एक ही समय में अस्त होने के कारण कई व्यवसायों की रफ्तार भी कुंद हो सकती है। सूर्य एवं चंद्र ग्रहण का साथ साथ पड़ना भी कोई शुभ संकेत नहीं दे रहा है। इस वर्ष प्रशासनिक अधिकारियों के लिए भी एक नई चुनौती सामने आ सकती है और समस्याओं का निदान जो है ये प्रशासनिक अधिकारी नहीं कर पाएंगे। इस वर्ष अतिवृष्टि, बाढ़, चक्रवात से सामान्य जनजीवन अस्त व्यस्त रहने वाला है। ट्रैफिक जाम, सड़क और रेल दुर्घटनाएं आम हो जाएंगी। इस वर्ष वर्षा के प्रबल योग दिख रहे हैं और ये वर्षा भी कोई सामान्य स्तर की नहीं होगी, बल्कि 48 से 72 घंटे लगातार वर्षा होने से आपको घरों में कैद होना पड़ सकता है। वर्षा के बाद बाढ़ आने की घटना में भी वृद्धि के संकेत दिख रहे हैं। इस बार भारत में पश्चिम बंगाल, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, महाराष्ट्र एवं गुजरात बाढ़ से सबसे अधिक प्रभावित होने वाले हैं। साथ ही साथ हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, असम और उत्तर पूर्वी राज्यों में भूस्खलन की घटना में अत्यंत वृद्धि देखने को मिलेगी। आए दिन आपको समाचारों में भूस्खलन संबंधी समाचार भी सुनने को मिलेंगे। इसी के साथ KRODHI SAMWAT में प्राकृतिक आपदाओं की भी भरमार रहेगी और आपको संसार के कई देशों में ऐसी आपदाएं देखने को मिलेंगी। इसी के साथ साथ पाकिस्तान, नेपाल, चीन, जापान, कोरिया, ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड आदि देशों में रिक्टर पैमाने पर 6.5 से अधिक तीव्रता के भूकंप आने की भी आशंका व्यक्त की गई है। यदि 6.5 से अधिक तीव्रता का भूकंप जमीन के ऊपरी सतह पर आता है तो होने वाले नुकसान का अनुमान लगाना भी काफी मुश्किल हो जाएगा।
ऐसा माना जा रहा है कि अधिकांश शहर तो देखते ही देखते मिट्टी के ढेर में बदल सकते हैं। इसी के साथ साथ भारत सरकार संसद में कोई ऐसा क्रांतिकारी विधेयक ला सकती है जिसे लेकर अधिकांश सांसद सदस्य जो है इसके लिए स्वीकृति दे देंगे। जबकि 1 अक्टूबर से 31 दिसंबर 2024 के बीच कर्क राशि में स्थिर मंगल का होना व्यापारी वर्ग एवं उनके व्यापार के लिए भी अच्छा नहीं माना जा रहा है। सरकार कुछ नए कानून ला सकती है जिसे लेकर लोग धरना प्रदर्शन कर सकते हैं और रोड जाम कर सकते हैं। इसी तरह से जल दुर्घटना में भी कई लोगों के प्राण जा सकते हैं। सड़कों पर दिन दहाड़े हत्या की घटनाएं होने से ऐसा लगेगा जैसे अराजकता के पुराने दिन वापस लौट आए हैं। अतः दर्शकों, आप किसी भी विवाद में पड़ने से बचें, क्योंकि इस वर्ष जो है ऐसी आशंका व्यक्त की जा रही है। किसानों को लेकर भी सरकार कोई नया कानून ला सकती है जिससे किसानों को काफी लाभ होगा, लेकिन इसे लेकर भी विरोधी दल दंगा भड़काने का प्रयास करेंगे। पाक अधिकृत कश्मीर में भी स्थितियां तनावपूर्ण दिख रही हैं और वहां भी अचानक से कोई बड़ा जन विद्रोह सामने आने की आशंका दिख रही है। 1 जनवरी से 29 मार्च 2025 के मध्य शुक्र, शनि एवं राहु के साथ बनी युति कई जटिल स्थितियों को जन्म देती नजर आ रही है। ऐसी स्थिति में राजधानी दिल्ली में कोई बड़ा उपद्रव भी हो सकता है। सर्दियों के मौसम में पहाड़ी क्षेत्रों में कोहरे के कारण सड़क दुर्घटनाओं में भी वृद्धि हो सकती है। इस वर्ष जीएसटी में भी वृद्धि होगी और सरकारी खजाना जल्दी भरेगा। सोने और चांदी की कीमतों में भी भारी वृद्धि देखने को मिलेगी। भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में भी कोई बड़ा सांप्रदायिक घटना हो सकती है या कोई इस तरह की जो है घटना सामने आ सकती है, इस बात की भी आशंका दिख रही है। 10 मार्च 2025 के निकट कोई बड़ी अग्नि दुर्घटना एवं इसी कारण से आसपास की कई संपत्तियों को बड़ी मात्रा में हानि पहुंचने की भी आशंका व्यक्त की जा रही है। इसी के साथ ही साथ एशिया प्रशांत द्वीपों में भूकंप आने के कारण कई बड़ी इमारतें एवं बड़े पुल भी ढहते हुए दिखाई देंगे, इस बात की भी आशंका है। अब आपको इस KRODHI SAMWAT की आकाशीय काउंसिल में ग्रहों को कौन-कौन से विभाग मिले हैं इसकी जानकारी देते चलें तो इस वर्ष का राजा मंगल है और इसे राजा, कृषि, रोग जैसे विभाग मिलने के कारण सरकारों के विरुद्ध बार-बार विद्रोह, अग्नि दुर्घटनाएं और सख्त नए कानून लाए जाने की संभावना है। जबकि शनिदेव को मंत्री विभाग मिला है, जिसके कारण इस बार अधिक युवाओं का रुझान सशस्त्र बलों में शामिल होने की ओर होगा एवं पारंपरिक नौकरियों की अपेक्षा लोग स्वयं का रोजगार आरंभ करने पर अधिक बल देंगे। यानी कि स्टार्टअप वाले जो एक तरह से रोजगार हैं वो आपको अधिक देखने को मिलेंगे। इस बार शुक्र को सेनाधिपति यानी कमांडर इन चीफ, मेघाधिपति यानी बादल के राजा एवं अर्धपति यानी जल के राजा का विभाग भी मिला है, जिसके कारण महिलाएं बड़ी संख्या में खेल, वैज्ञानिक अनुसंधान, सांस्कृतिक गतिविधियों, मनोरंजन जैसे व्यवसायों से जुड़ती हुई दिखाई देंगी।
इस वर्ष सूर्य देव को अनाज का विभाग मिला है। ऐसी आशंका है कि इसी कारण इस वर्ष अयस्क, तेल और प्राकृतिक गैस के कुओं में कोई बड़ी दुर्घटना घटने की भी आशंका व्यक्त की जा रही है। पुरातत्व विभाग कई जलमग्न शहर एवं मंदिरों की खोज करेगा, जिससे तत्कालीन युग की कुछ हैरानी भरी बातें भी आम लोगों के सामने आ सकती हैं। दर्शकों, इसी के साथ बृहस्पति को रसाधिपति यानी पेय पदार्थ एवं रक्षा संबंधी विभाग मिला है। अतः आयात का व्यवसाय तो फलेगा फूलेगा, लेकिन खाद्य पदार्थों में मिलावट की कई घटनाएं सामने आएंगी। तो दर्शकों, उगादी पर्व पर तमिल एवं दक्षिण के राज्यों में पंचांग पढ़ने की जो परंपरा रही है उसी का पालन आज हमने किया है। तो उगादी पर्व पर जो पंचांग पढ़ा गया उसके कारण हमने इस भविष्यवाणी को आपके समक्ष प्रस्तुत किया। एक बार हमारे दक्षिण भारत के दर्शकों को उगादी पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं। आशा करते हैं कि ये वर्ष आपका आनंदपूर्वक व्यतीत होगा। मिलते हैं कालचक्र के अगले अंक के साथ, और इसी के साथ हम आपसे जाते-जाते इस बात के लिए अनुरोध करेंगे कि यदि आपको हमारे चैनल का कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।